हेलो, नमस्ते दोस्तों, Harsh Priya ki Kitchen में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मियों के लिए बहुत ही ज़्यादा एक स्पेशल सा डिनर की रेसिपी। और जो डाइट पर हैं, जिनको अपना वेट लॉस करना है, ये उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। तो ज़रूर से आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी आपको और बच्चों को भी। बच्चों को आप ये आराम से खिला सकते हैं, जो पालक नहीं खाते हैं आपके बच्चे, तो इस तरह से आप Rice बनाकर उनको देंगे तो वो भी खा लेंगे। तो पालक Rice बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन ले लीजिए और पैन में डालिए एक छोटी चम्मच घी। जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, तब आप इसमें डाल दीजिए काजू। तो यहाँ पर मैंने पाँच काजू लिए थे, दो टुकड़ों में डिवाइड किया है।
जिन्हें मैंने
ये काजू मैं सिर्फ गार्निशिंग के लिए ले रही हूँ, तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। देखिए, काजू को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है घी के साथ में, और जैसे ही इनका कलर अच्छा सा गोल्डन हो जाएगा, आप इन्हें प्लेट में बाहर निकाल लीजिए। अब इसी घी में डाल दीजिए पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, जिन्हें मैंने एकदम बारीक कट कर लिया है। आप पेस्ट भी बना सकते हैं। एक हरी मिर्ची ली है, जिसे भी बारीक कट कर लिया है। और पहले आपको लहसुन को थोड़ा सा भुनना है, फिर इसके बाद डाल दीजिए एक प्याज, जिसे मैंने रफली कट कर लिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल बारीक चॉप नहीं किया है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं है, रफली चॉप किया है प्याज को। और जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा, हल्का सा ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, तब तक हमें प्याज को अच्छे से भुनना है। तीन से चार मिनट का समय लगेगा। और देखिए प्याज भी अच्छे से भुन चुका है, हल्का सा गोल्डन हो गया है और लहसुन का कलर भी चेंज हो ही चुका है। तो अब आप इसमें डाल दीजिए पालक की प्यूरी। आप पंद्रह से बीस पत्ते लीजिए और उन्हें अच्छे से साफ़ करके धोकर ग्राइंडिंग जार में डाल दीजिए। थोड़ा सा पानी डालिए और पीस लीजिए, तो आपकी इस तरह से पालक की प्यूरी बनकर तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स, ये Rice बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और वेट लॉस के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं, क्योंकि इसमें Rice तो है ही, लेकिन साथ में इसमें हम पालक का इस्तेमाल कर रहे हैं। और हाँ, इसमें आप टमाटर मत डालिएगा, क्योंकि टमाटर से थोड़ा सब्जी जैसा टेस्ट आ जाता है। मैं कई बार बना चुकी हूँ और आज भी मैं अपने लिए ही बना रही थी, तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर करती हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और जल्दी बनने वाली रेसिपी है। पालक की प्यूरी डालने के बाद आप इसमें डाल दीजिए थोड़ी सी हींग, धनिए का पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला और बिल्कुल थोड़ा सा डाल दीजिए गरम मसाला, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और 20 से 25 सेकंड के लिए आप पालक की प्यूरी को अच्छे से पका लीजिए। इसी तरह से हमें खोल कर पकाना है और फिर हमें इसे ढककर दो से तीन मिनट के लिए पकाएँगे। तो इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है ना, उस पानी को हमें सुखाना है। तो देखिए, मैंने 20 से 25 सेकंड के लिए अच्छे से पालक को पका लिया है ऐसे खुले में, और फिर अब इसे ढक देते हैं हम। दो मिनट के लिए इसे हम ढककर पकाएँगे तो पालक का जो पानी है ना, वो सूख जाएगा।
यहाँ पर देखिए दो मिनट बाद मैंने ढक्कन हटा दिया है और आप देख सकते हैं अभी इस पैन में बिल्कुल भी पानी नहीं है। पालक का जो एक्स्ट्रा पानी था वो पूरी तरह से सूख चुका है और इसमें हमने जो प्याज डाली है वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ उबले हुए चावल। यहाँ पर एक कटोरी चावल थे मेरे पास जो बॉइल्ड थे पहले से ही। आप तुरंत जब भी आपको ये रेसिपी बनानी हो, चावल को आप उबाल उबाल कर इस तरह से तैयार करके रख लीजिए और बस पालक की प्यूरी बनाइए और इस आप जल्दी से ये रेसिपी बना पाएंगे। तो अब जो चावल हमने लिए हैं पालक के साथ में हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। बहुत ही प्यारा सा ग्रीन कलर आएगा और मार्केट में भी ये रेस्टोरेंट वगैरह भी में मिलते हैं, लेकिन उसमें क्या होता है एक्स्ट्रा वो ग्रीन कलर देने के लिए ग्रीन कलर मार्केट वाला डाल कर देते हैं, लेकिन हमें वो कलर नहीं डालना है, हमें हेल्दी बनाना है। तो लीजिए हमारे ये पालक Rice रेडी हो चुके हैं। सलाद के साथ मैंने इनको सर्व किया है और आप काजू भी मैंने अच्छे से देख सकते हैं, मैंने काजू की गार्निशिंग कर दी है। और इन्हें आप मीठे दही के साथ, गुड़ वाले दही के साथ या मिश्री के दही के साथ सर्व कीजिए। साथ में हरी चटनी रखिए, सलाद रखिए और ये बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं खाने में। इसी तरह से आप इंजॉय करिए इन्हें, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको। डिनर में आप कभी भी ये बना सकते हैं या ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करिएगा ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.